इसी रिलेशन्शिप की शुरुआत यह बहुत ही एक्साइटिंग और पैसिनेट होती है वर क्या यही पैसन, एक्साइटमेंट हमेशा के लिए दूनना सही है? कैसे एक लॉंग डर्ण रिलेशन्शिप बनाई जा सकती है? उस एक्साइटमेंट के लिए क्या हमेशा न्यू चीज़े ढूदना सही हो सकता है इसी कंसेप्ट को लेकर 2017 की निवनेस ये मुवी आती है modern day dating scenario और relationship को एक सही तरीके से explore करती है इसका end बहुत beautiful है तो अंतल जरूर देखेगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करता हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे इसे चैनल को बहुत support मिलता है अब बिना किसी दरीक है इस मुवी को explain करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार होती है और हमारे main character मार्टिन और गावी ये दोनों हमें दिखाये जाते है इनकी lifestyle में ये rating एप पर swipe कर रहे थे जो भी इने अच्छा लगता है इनके साथ वो intimate हो जाते है मार्टिन एक hospital में pharmacist है उसके एक colleague है जिसका नाम है Jonah जोना अपना higher education करने के लिए अब यहाँ से जाने वाली थी उससे हैती है आज मेरा last day है मेरे साथ party में चलो मार्टिन इस पर जड़ा सोचता है फिर उसे कुछ और काम थे तो उसने मना कर दिया यहाँ पर उसने जो एना को भी notice किया पर फिर भी वो अपनी dating app पर swipe करने लगया parallel में हम Gabi को देखते है जो एक physiotherapist है यह दोनों आज भी swipe करकर अपने लिए date ढून लेते है date पर जाने से पहले मार्टिन अपने friends के साथ था उसमें से एक friend ने मार्टिन के ex-wife के बारे में बात करना start कर दिया कह रहा था कि मार्टिन का एक type है मार्टिन अपनी ex-wife को लेकर बहुत ही ज़्यादा sensitive है उसे इसके बारे में बात करना थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता तो अपने friends को छोड़कर वो चला जाता है वो अपनी date से मिला और बहुत सारी बाते उसने किये पैरलल में गैबी भी अपनी date से मिलती है उसके साथ उसके घर पर चली गई ये दोनों intimate तो हुए पर गैबी satisfied नहीं थी वो ऐसे ही घर पर आ गए मार्टिन भी अपनी date को घर लेकर जाता है पर उज़रा बीमार लग रही थी वो लटकी कहती है कि मैंने ज़रा ज़्यादा ही पिल्स ले लिए मार्टिन उसके लिए वरिड हो गया वो सिर्फ उसका खैल रखता है और ये date ही खतम हो गया अब तक ज़्यादा रात नहीं हुई थी और मार्टिन और गैबी ये दोनों आज रात अकिले थे इन्होंने फिर से अपना dating app खोला और swipe करना start किया दोने एक दूसरे को interesting लगे त उनका profile भी match हो गया मार्टिन गैबी को message करता है कहता है मैं कुछ भी serious नहीं चाहता है without strings वो उसके साथ intimate होना चाहता है गैबी भी यही चाहती थी तो यो दोनों बार में मिलें मार्टिन कहता है हम मेरे घर जा सकते हैं पर गैबी उसके साथ पहले drink करना चाहती थी मार्टिन इस dating app के बारे में उससे बात करता है कहता है कभी कभी लगता है कि मुझे exploit किया जा रहा है सिर्फ उसके looks को देखकर लड़के उसे swipe right करती है कोई भी उसे actual में नहीं जानता फिर भी ये need थी तो इसलिए उसे उसे एगरी करती है इसके बाद बातों बातों में हमें पता चलता है गैबी ने 2-3 degrees लेकर रखी है उसे हमेशा कुछ ना कुछ new करना अच्छा लगता है इसलिए अपने options को explore करती रहती है मार्टिन अपने career को लेका ज़्यादा satisfied नहीं था उसे लगता है कि वो एक जगापा stuck है रहा से निकलने के लिए वो कुछ करने भी नहीं वाला ऐसे बहुत सारी बाते इन्होंने की फिर dance किया बार में कुछ games खेले इन दोनों को एक दूसरी की company बहुत अच्छी लगी ये दोनों जब बाहर आए तो गैबी उसे सच सच बता देती है क्यों किसी और के साथ date पर थी है मार्टिन कहता है इसे मुझे जादा कुछ फरक नहीं परता गैबी को लगा था इनकी date यहीं खतम हो जाएगी और मार्टिन उसे dinner के लिए पूछता है ये दोनों और भी time एक साथ गुजारते है मार्टिन और गैबी इन दोनों को future में बच्चे चाहिए पर गैबी इसके लिए शादी नहीं करना चाहती है इनकी night बहुत अच्छी थी तो मार्टिन के घर पर आई ये दोनों intimate हो जाते है सुबा का भी मार्टिन की बच्चपन की photos देखती है ये दोनों मिलकर shower करते है मार्टिन उसके लिए breakfast बना रहा था गैबी को scramble legs पसंद नहीं है पर मार्टिन कहता है तुम्हाई लिए में special बनाऊंगा तुम्हें अच्छे लगेंगे गैबी को कभी भी पसंद नहीं आते थे पर आज उसे अच्छा लगा वो मार्टिन से पूछती है इसमें special क्या है मार्टिन कहता है बहुत ही छोटी छोटी चीज़े होती है पर उन्हें perfect करना पड़ता है वेल एक्चुली ये movie का बहुत ही important scene है इसके बारे में आपको बाद में पता चलेगा आज इन दोनों का day off था तो decide करते हैं एक साथ बिताएंगे ये अलग-अलग जगा पर के paintings देखी बहुत मज्य किये गैबी फिर अगली सुभाई अपने job पर जाती है ये दोनों frequently एक दूसरे से मिलने लग गए इनका एक साथ रहना ये बहुत important था तो मार्टिन गैबी से उसके घर में movie करने के लिए पूछ लेता है ये सब बहुत fast था पर गैबी को इससे कुछ भी फरग नहीं पड़ा इसके लिए वह हाग कही देती है इसके बाद ये movies देखते थे अलग-अलग जगा पर जाते थे एक दूसरे के साथ बहुत ही beautiful सा time भी ताते थे एक दिन मार्टिन गैबी को अपने best friend और उसकी wife से मिलवाता है इन दोनों की chemistry देखकर मार्टिन के best friend को भी अच्छा लगा एक दिन जब गैबी मार्टिन के साथ intimate होना चाती थे तो मार्टिन इसके लिए excited नहीं था वो गहता है आज मैं ज़रा ठक गया हूँ इसके ही अगले दिन मार्टिन गैबी को अपने बैरन से मिलवाने के लिए लेकर जाता है गैबी और मार्टिन के फादर मिलकर cook कर रहे थे यहाँ फादर से गैबी को पता चला कि मार्टिन की मदर को डाइमेंशिया है उसे कोई भी चीज़े सही सी याद नहीं रहती गैबी के लिए surprise था मार्टिन को यह जीज उसे बतानी चाहिए थी घर में गैबी ने नोटिस किया कि मार्टिन के बच्पन में उसकी सिस्टर के साथ फोटोज है मार्टिन ने अपनी सिस्टर के बारे में कभी भी उससे बात नहीं की थी यह सब जब लंच कर रहे थे तो मार्टीन की मदर, मार्टीन की एक्स वाइफ के बारे में बुश्चती है यह सब कुछ गैबी के लिए बहुत ही uncomfortable था वो मार्टीन से बुश्चती है तो कहता है घर जाकर हम बात करेंगे घर आने पर वो बहुत गुसा थी कहती है तुमने अपनी सिस्टर के बारे में अपनी मदर के बारे मुझे बात क्यों ने किये मैं तुम्हारी गर्फरेंड हूँ तुम मुझे सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए मार्टिन कहता है यह सब मेरा पास्ट है तुम इससे बारे में जानना क्यों है गैवी उसे irritate कर रही थी मार्टिन हार मान कर बता देता है उसकी sister की एक car accident में date हुई थी उसके बाद उसकी family पहले जैसे कभी भी नहीं रही यह उसके लिए बहुत ही sensitive topic था पर फिर भी उसे बात करनी पड़ी इस पर वो गैवी पर भी गुसा था इसके बाद next scene में मार्टिन अमने best friend के साथ था उसका best friend उसे पुछता है क्या तुम गैवी से प्यार करते हो मार्टिन कहता है कि हाँ उसने मार्टिन से कहा तुमारी ex girlfriend को baby हुआ है मार्टिन और उसकी ex girlfriend इनका break up हुए 10 साल हो चुके है पर फिर भी वो इस पर believe नहीं कर पाता गैवी जब काम पर थी तो उसके यहाँ एक patient आया वो गैवी को पहजानता है क्योंकि उससे के बार में वो हमेज़ा आया करती है उससे नहीं पता था कि वो यहाँ काम करती है तो उसे देखकर वो बहुत surprise था उसके doctor के साथ appointment वेगरा हो गए तो फिर से गैवी से मिला उसे कहता है आज रात मेरे यहाँ party है अगर गैवी इस party में आई तो एक celebrity से उसे वो मिलवाएगा वो गैवी से यहता है कि आज में यह आया तो मुझे लगता है इमें सिर्फ तुमारे लिए आया हू उसे वो बहुत पसंद आई थी मार्टिन की कली जो higher education के लिए चली गई थी वो ज़रा कुछ काम से फिर से वापस आई वो आज उसे कहती है कि आज तुमें मेरे साथ party में चलना ही पड़ेगा वो उसे मना नहीं कर पाया वो इस बारे में गैवी को मैसेज करता है गैवी ने भी decide किया कि वो उस party में जाएगी ये दोनों party में गए और किसे और के साथ intimate हो गए गैवी ने मार्टिन पर cheat किया तो उसे बहुत बुरा लग रहा था वो उसके पास है रोकरों से सब कुछ सच बता लेती है मार्टिन कहता है कि मैंने भी तुम पर cheat किया ये दोनों एक दुसरे से sorry कहते है इनको अपनी relationship नहीं तोड़नी थी तो decide किया एक therapist के पास जाएंगे अपनी relationship पर काम करेंगे जो एक दुसरे के साथ महसूस करते है ये कवे भी किसी के साथ भी नहीं किया therapist नहीं इनसे separate separation किया वो मार्टिन से बोचता है तुमने cheat क्यों किया था वो गहता है मुझे life में कुछ exciting चाहिए था यहीं answer Gabby का भी था therapist इन दोनों से बात करता है कहता है तुम दोनों को एक दुसरे के साथ honest रहना चाहिए छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर try करो इससे तुमारे relationship बहुत powerful होगी इन दोनों ने फिर बात की फिर first time में किसके साथ intimate होए थे मार्टिन को एक बात खाये जा रहे थे गहता है जब में छोटा था तो अपनी sister को shower में देखता था उसे लगता है कि गैवी को अगर ये बात पता चली तो उसे monster समझेगी गैवी कहती है ये तो बहुत ही normal है छोटी बच्चों को curiosity होती है इसी वज़े से ये सब वो करते है एक दूसरे के secrets जानने के बाद एक दूसरे से और भी ज़्यादा comfortable होके आज जब ये intimate हुए है तो इसमें कुछ अलगी passion था ये दोनों फिर मिलकर decide करते है एक दूसरे से कभी भी जूट नहीं कहेंगे अगर उन्हें कोई और अच्छा लगता है तो उसके साथ वो intimate हो सकते है और by the end of the day ये एक की relationship में हैना चाते है इसी तरीके की open relationship अब ये try करने वाले है एक दिन ये दोनों एक party में कहे मार्टिन को एक लड़की अच्छी लगी थी तो गैबी कहती है तुम जाओ और उसके साथ बात करो मैं तुम दोनों को देखती रहूंगी इसी party में गैबी लैरी से मिलती है लैरी एक middle age का millionaire है गैबी को उसे बात करकर hangout करकर अच्छा लगा party खतम हो जाने के बार गैबी और मार्टिन ये दोना एक साथ घर गए गैबी उससे कहती है कि मैं चाहती हूँ तुम मेरे सामने lap dance लो कैबी जब किसी और date बरोगी तुम मार्टिन उसवर नज़र अगना जाता था ये भी ओ ट्राइ करते है ये सब चीजे करने की वज़े से एक दुसरे से और भी attracted हो गए थे एक दिन ये दोनों एक लड़की को भी घर पर लेकर आए उसके साथ intimate हो गए इनकी जिस तरह की relationship है इसे relationship को लेकर एक author ने book लिखा था वो इस author से गहते है कि हमारे relationship strong हो रही है author उन से गहती है कि जो भी आप कर रहे हो ये आपकी relationship के लिए सिर्फ एक step है इसी तरह के से वो continue नहीं कर सकते है इस बात को इन दोनों ने seriously नहीं लिया Larry ने Gabby को अपनी board पर invite किया था तो वहाँ वो चली जाती है Larry Gabby से बोचता है तुमारा boyfriend है पर फिर भे तुम यहाँ हो Gabby अपनी relationship के वारे में उसे explain करती है Larry कहता है कि ये चीज work नहीं करेगी हर एक relationship एक transaction होती है finally इस world में आदमी अकेलाई होता है सिर्फ थोड़े time के लिए company ढूनता रहता है इसी वज़े सो Gabby के साथ time spend करना चाता था इसके parallel में Martin अपने friend की साथ था उसका friend उसे बुचता है क्या इन सब जीजों से तुमें कोई problem नहीं Martin कहता है Gabby किसी और से satisfied नहीं होती finally वो मेरे पास ही आ जाती है इसी वज़े से उसे कोई भी problem नहीं है Martin आजकल ज़रा tension में था एक दिन वो बार में गया तो उसके Gabby की friend की friend जिसका नाम में Blake यो उसे वहाँ मिली ये उसके साथ बेट कर drink करने लग जाती है वो उसे कहती है तुम कोई ना कोई चीज को लेकर tension में हो मुझे बता डालो Martin को नहीं बताना था पर फिर भी उसके force की वज़े से वो बता देता है वो कहता है कि मुझे अभी भी पता चला मेरी girlfriend को baby हुआ है वो जब relationship में थे तबे भी उसकी girlfriend pregnant थी वो उसका miscarriage हो गया उस वक्त उससे सही से बात नहीं कर पाया उसी वज़े से relationship तूट गई वोसे लगता था कि वो हमेशा उसके लिए है पर उसकी girlfriend life में सही तरीके से move on कर चुकी है तो upset था Blake realize करती है कि Martin को यह सब बाते Gabby को बतानी चाहिए वो uncomfortable होकर यहां से चली गई Martin इन सब बातों से बहुत disturb हो गया था वो रात में Gabby के पास आया उससे बात करना चाहता था पर Gabby बहुत थक चुकी थी वो रात में अपने ex-girlfriend की सब photos उसकी videos देखता रहता है इसके बाद Gabby फिर से Larry के साथ डेट पर की आज राते दोनों intimate हो गए थे अगली सुबा जब में Martin को पता चला तो इस बात से वो जेलस था अगली सी जब Gabby अपने friend से मिली तो उससे पता चला Martin और Blake यह दोनों एक दुसरे से बात कर रहे थे Martin ने उसे जो जो कहा था इस सब कुछ Gabby को पता चल गया वो इस बात से बहुत गुसा हो गए वो Martin का laptop चेक करती है यह उसे पता चला कि Martin अपने ex-girlfriend को email लिख रहा था Martin की घर आने पर इस बात से इन दोनों में बहुत बड़ा जगड़ा हो गया वो इसे गहती कि तुम ऐसा कर कैसे सकते हो Martin कहता है तुम में Larry को डेट कर रही हो Larry ने Gabby को एक निकलेज दिया था इसके बारे मार्टिन को पता नहीं था अब उसे पता है तो गहता है तुमने इसके बारे भी मुझे नहीं पता है Gabby चाहती थी कि उससे बात करे मार्टिन कहता है मैंने कोशिश की थी इन दोनोंने एक दूसरे से बहुत बुरी बाती की Gabby घर छोड़ कर Larry के साथ रहने लग जाती है एक दिन मार्टिन अपने फ्रेंड के साथ था तो गहता है relationship इस तरीके से नहीं होती जब भी तुम्हें लगता है तो break up कर लेते हो किसी और को date करने लग जाते हो जब आप किसी से प्यार करते हो तो relationship को लेकर work करना पड़ता है आप में fights होगी और फिर भी आपको उस person की साथ ही रहना है इस तरीके से अगर तुम give up करते रहे तो कोई भी relationship successful नहीं होगी Larry के friend ने एक बार अपनी grandfather से पुझा था इस successful marriage क्या होता है grandfather ने कहा कि ऐसे एक अबर जो कभी भी एक दूसरी को छोड़ करने जाते कुछ भी हो जाए हमेशा एक दूसरी का साथ देते है मार्टिन के friend ने उसे कहा ये सब चीज़े बहुत ही simple है इससे complicated मत करो जब Gabby Larry के साथ थे तो कहता है मुझे मेरे business के लिए 3 months के लिए ज़रा travel करना पड़ेगा वो Gabby को भी उसके साथ आने के लिए कह रहा था Gabby इस पर सोचने वाली है लैरी कहता है कि एक्स बहुत ही perfect है Gabby को फिर से मार्टिन की याद आती है मार्टिन ने कहा था कि छोटी छोटी चीज़े होती है इनका अगर आप ध्यान रखे तो चीज़े beautiful हो जाती है relationship में इनी छोटी बातों का ध्यान रखना चाहिए वो मार्टिन से फिर से बात करना चाहती थे आज राद लैरी के हाँ party थे इसी party में Blake भी आई हुई है Gabby को लगा था कि Blake और मार्टिन दुनों intimate हुए थे इस बात की वज़े से वो बहुत है अपसेट है और Blake को इस party में नहीं देखना चाहती थे वो बहुत अपसेट होके इस बारे में उसने लैरी से बात की लैरी कहता है कि वो मेरी guest है मैं उसे इस तरह से नहीं निकाल सकता Gabby अपसेट होकर वहाँ से चली कई एक दिन अचानक मार्टिन को अपनी ex-girlfriend का call आया वो उसे मिलना चाहती थे मिलने के बाद मार्टिन उसकी बेबी के लिए उसे congratulate करता है वो कहती है कि मुझे बेबी होना ये मेरी life का बहुत इबूटिफुल पार्ट है वो मार्टिन से sorry कहती है उसने कहा हमारे relationship में मैंने सब चीजों को लेकर तुम्हें blame किया था miscarriage के बाद हम दोनों hurt थे इस तरीके से हमें नहीं act करना चाहिए था मार्टिन पूछता है क्या तुम खुश हो वो कहती कि हाँ पर इस तरीके से खुश होना ये उतना exciting भी नहीं है कभी-कभी उसे bore भी होता है पर फिर भी उसे यही life चाहिए जिस तरीके से मार्टिन की life है थोड़ी सी excitement के लिए वो long term खुशी के बारे में कभी भी नहीं सोचता एक stable relationship में नहीं जाता इन सब चीजों से उसकी ex-girlfriend तंग आ गई थी और अब वो एक stable relationship में है वो कभी-कभी bore लग सकती है पर फिर भी ultimately यही हमें खुशी देती है मार्टिन अकेला पड़ चुका था उसे बहुत बुरा लगता है अगली दिन लैरी और गैवी फिर से बात करते है लैरी कहता है क्या तुम मेरे साथ आ रही हो गैवी कहती है कल राज हुआ क्या उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे लैरी कहता है कि तुम सिर्फ जरा out of control हो गई थी इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है वो गैवी को ज़्यादा seriously नहीं लेता उसे लगता है कि गैवी किसी भी चीज़ को लेकर serious नहीं है इसी वज़े से हमेशा dating करती रहती है लैरी उसके साथ है क्योंकि उसे लगता है कि ये relationship सिर्फ एक transaction है गैवी उसके साथ रहेगी इसके बदले में वो पुरा world उसे घुमाएगा ये सब बात ये गैवी को सही नहीं लेगी गैवी उसे गहती है तुम जो बात करे हो इस सिर्फ तुमारे ले सही है वो इस तरीके से इस relationship में नहीं रह सकती लैरी की life figure out है उसे कोई भी चीज़ के बारे में worry नहीं करनी ये भी ने realize किया कि उसने अपनी life अब तक start भी नहीं की उसने realize किया है कि वो मार्टीन से बहुत प्यार करती है उसके साथ अपनी पूरी life spend करना चाहती है मार्टीन के पास आकर उसने कहा मुझे कुछ serious चाहिए जिसे मैं अपना मान सकूँ मुझे लगा था कि मुझे नहीं चाहिए पर मैं ये करना चाहती हूँ मुझे लगता है मैं अगर इस relationship में efforts डालूंगी तो सब कुछ सही हो जाएगा जब मैं तुमारे साथ थी तो हमारे relationship इसी magic की तरह थी मार्टीन भी बहुत हर्ट था पर वो गैबी से ही प्यार करता है वो कहता है पहले हम जो भी कर रहे थे ये कुछ भी नहीं चलेगा गैबी भी इसके लिए मान जाती है गैबी को पता है उससे भी पहली तरह कुछ भी नहीं चाहिए मार्टीन कहता है हम दोनों इक दूसरे से बोर्ड हो जाएंगे गैबी कहती है फिर भी हम एक साथ रहेंगे हम अपने आपको याद दिलाते रहेंगे क्यों हमें एक साथ रहना है हम एक दूसरे से कितना प्यार करते है इन दोनोंने प्रॉमिस किया एक दूसरे को अनाय करेंगे फाइट करेंगे फिर भी हमेशा एक साथ ही रहेंगे क्योंकि प्यार के लिए हमें जगर ना पड़ता है पर ultimately एक दुसरे का साथ ही सबसे important है इसे एक powerful message के साथ ये movie end हो जाती है इस movie की relationship, इसकी settings ये शायद गलत लग सकती है पर behind the story अगर हमने इस बारे में सोचा तो ये बहुत powerful message ये movie देख कर गए अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा ये बहुत सारी movies लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दाओने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे